हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कि पैरासीटामोल की ओवरडोज कितनी हानिकारक है? क्योंकि पैरासीटामोल हर घर में अवेलेबल होती है और इजीली जब भी हमें fever या शरीर में दर्द की कोई समस्या होती है तो हम ले लेते हैं। क्या हमें उसकी सही डोज का भी पता है? नहीं पता कि पैरासीटामोल ओवरडोज लेना कितनी हानिकारक है। तो मेरे साथ मेरी वीडियो में बने रहिए। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं मनीष गोस्वामी एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल MEDICINE GYAN में। दोस्तों बात ऐसी है कि हर घर में कुछ ना कुछ मेडिसिन्स अवेलेबल होती हैं, बट हमें जब कभी रात को कोई समस्या होती है कि fever आ गया, पेन हो रहा है, डायरिया हो रहा है, दस्त लग गए, उल्टी आ रही है या चक्कर आ रहे हैं, तो हमें दवाइयों की जानकारी नहीं होने की वजह से हम कोई भी मेडिसिन नहीं ले पाते और हम इधर उधर फ़ोन करते हैं, डॉक्टर्स ढूंढते हैं, पर रात में वो सुविधा कई बार अवेलेबल नहीं हो पाती। दोस्तों इसी चीज़ को देखते हुए मैंने अपना एक चैनल स्टार्ट किया है कि मेडिसिन से रिलेटेड आपको सारी जानकारी दे सकूं। दोस्तों बने रहिए मेरी वीडियो के साथ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं, पसंद आती हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि जानकारी मिल सके। दोस्तों बात करते हैं, जैसे कि थंबनेल में आपने देखा कि पैरासीटामोल की। paracetamol क्या है? दोस्तों पैरासीटामोल एक एंटीपायरेटिक ड्रग है जिसको एनसाइड्स कैटेगरी में भी लिया जाता है। दोस्तों paracetamol सिरप फॉर्म में भी आती है, paracetamol tablet फॉर्म में भी आती है और ये एक तरह के बुखार की मेडिसिन है। दोस्तों बात करते हैं बुखार की, तो बॉडी का एक पर्टिकुलर टेम्परेचर ज़्यादा हो जाना बुखार कहलाता है, fever कहलाता है। दोस्तों बॉडी का टेम्परेचर किसी भी इन्फेक्शन के द्वारा बढ़ने लगता है, चाहे वो यूटीआई का इन्फेक्शन है, चाहे वो आरटीआई का इन्फेक्शन है, चाहे वो टाइफाइड fever है, चाहे वो बैक्टीरियल fever है, चाहे वो दोस्तों मलेरिया fever है। जब तक बॉडी में कोई ना कोई टेम्परेचर इन्फेक्शन नहीं होगा तब तक fever बॉडी टेम्परेचर नहीं बढ़ाएगी। दोस्तों इस टेम्परेचर की बात करते हैं। बॉडी का टेम्परेचर एडल्ट लोगों में माना गया है कि 99 से ऊपर, 99 फ़ारेनहाइट के ऊपर fever माना जाता है तथा बच्चों में यही 100 से ऊपर fever माना जाता है। अगर छोटे बच्चों में काउंट किया जाए तो 100 डिग्री फ़ारेनहाइट अगर बॉडी का टेम्परेचर है तो fever है।
दोस्तों बात करते हैं कि इसके इलाज की, तो इसके इलाज के लिए हम पैरासीटामोल टैबलेट ले लेते हैं। एडल्ट में पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम की इसकी डोजेज है और 650 मिलीग्राम भी हम ले सकते हैं। और fever की टैबलेट लेने के बाद अपने डॉक्टर की सलाह लें। एडल्ट में जो इसकी मैक्सिमम डोज है वो 4000 मिलीग्राम पर डे लेनी है, जो मैक्सिमम डोज आपको लेनी है। बात करते हैं पैरासीटामोल की बच्चों में क्या डोज लेनी है। पैरासीटामोल की बच्चों में जो डोज है वो 15 मिलीग्राम पर किलो बॉडी वेट पर डोज में लेनी है और दिन में 4 से 5 बार इजीली ले सकते हैं। और जो मैक्सिमम बच्चों में इसकी जो डोज है वो 50 मिलीग्राम पर किलो बॉडी पर डोज में आपको लेनी है। अब बात करते हैं दोस्तों, पैरासीटामोल जैसे बुखार की मेडिसिन है या दर्द की मेडिसिन है, अगर आपको fever है या आपकी बॉडी पेन कर रही है तो आप पैरासीटामोल ले सकते हैं। मार्केट में किस क्या क्या स्ट्रेंथ पैरासीटामोल की आती हैं? दोस्तों जैसा कि मार्केट में इसकी 500 मिलीग्राम की टैबलेट्स आती हैं, 650 मिलीग्राम की टैबलेट्स आती हैं, सिरप आते हैं जो कि 125 मिलीग्राम ईच 5 ml के सिरप्स भी आते हैं और 250 मिलीग्राम ईच 5 ml के सिरप्स भी आते हैं। पैरासीटामोल दोस्तों कॉम्बिनेशन में भी आती है, जैसे कि डाइक्लोफेनिक के साथ, निमेसुलाइड के साथ या एसिक्लोफेनिक के साथ, और बहुत सारी एनाल्जेसिक मेडिसिन या एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन के साथ भी पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन आता है, जिसमें ज़्यादातर मेडिसिन में पैरासीटामोल 325 mg पाई जाती है। और इसके सिरप भी जो कॉम्बिनेशन में आते हैं उनमें 250 mg each 5 ml या 125 mg each 5 ml syrup available हैं। बात करते हैं इसके ब्रांड्स की कि इसके कौन कौन से ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं। दोस्तों ये तो बहुत सारे ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं, बट जिनमें से कॉमन प्रोडक्ट हैं वो हैं Calpol, Crocin, Dolo, Dolopar, T98 आदि। ये सब ब्रांड इनके सिरप भी फॉर्म में आते हैं और टैबलेट फॉर्म में आ सकते हैं। जब भी आपको fever है या दर्द है आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स की या ओवरडोज की। जैसे कि आपको कभी आपने पैरासीटामोल ली और आपको घबराहट, बेचैनी, उल्टी, डायरिया जैसी शिकायत अगर होने लगती है तो आप समझ जाइए कि आप पैरासीटामोल की ओवरडोज ले सकते हैं, ले ली है और ये बहुत ज़्यादा हानिकारक है। दोस्तों पैरासीटामोल ज़्यादा लंबे समय तक अगर आप ले रहे हैं, जैसे कि 4-5 साल लगातार आप पैरासीटामोल ले रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा हानिकारक है और बहुत ज़्यादा घातक है, जिससे कि आपके लीवर और किडनी पे इसका बुरा असर पड़ने वाला है। दोस्तों बस इसी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों धन्यवाद।